SSS congruence rule में अगर Triangles की तीनों साइड्स equal हैं तो इसका मतलब मेरा ट्रायंगल congruent है, ठीक है। इसको लिखते कैसे हैं, यहाँ पे triangle A B C P Q R, तीनों साइड्स equal हैं, A B this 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 triangle is congruent to this triangle, SSS congruence rule. Important है इसका proof, क्योंकि इसका proof is not that obvious. तो इसके proof के लिए I want you to एक तो लिसन ध्यान से, बहुत आराम से सुनना, और दो बारी सुनना, ठीक है, क्योंकि एक बारी में शायद समझ ना आए, अ, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, तो ध्यान से सुनना। ओके यार, इस proof के लिए सबसे पहले तो गिवन और टू प्रूव लिखना है आपको। गिवन में क्या होगा कि SSS congruence rule, यानी तीनों साइड्स मेरी equal हैं। तो मैं मान लेता हूँ दो ट्रायंगल है P Q R X Y Z, जहाँ पे तीनों साइड्स इनकी equal हैं। ऑल राइट, चलो ये हो गया, लिख लेते हैं दिस, जहाँ पे तीनों साइड्स equal हैं। प्रूव करना है कि पी क्यू आर और एक्स वाई जेड मेरे congruent है। अब congruency के लिए देखो तीनों साइड्स की कुछ theorem तो होती नहीं है, तो मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा side angle side theorem. Side angle side theorem use करूँगा proof करने के लिए। तो इसका मतलब मैं यहाँ पे एंगल पी और एंगल एक्स को equal proof करूँगा कुछ ना कुछ करके। और वो कैसे करूँगा, तो कंस्ट्रक्शन ध्यान से देखना। मैं कंस्ट्रक्ट कर रहा हूँ एक line X W, X W एक लाइन कंस्ट्रक्ट कर रहा हूँ, पर ये मैं इस तरीके से कर रहा हूँ कि मेरा ये वाला जो एंगल है पी क्यू आर वाला, और अगर सपोज मैं एक्स डब्ल्यू कंस्ट्रक्ट करता हूँ, सपोज यहाँ पे डब्ल्यू है और ये लाइन कनेक्ट करता हूँ, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल equal है, ऐसे कंस्ट्रक्ट कर रहा हूँ। तो फॉर Example मैंने मान लिया कि सपोज थर्टी डिग्री है ये, तो मैं क्या करता हूँ, अगर सपोज थर्टी डिग्री है तो पॉइंट वाई से थर्टी डिग्री बनाता हूँ, ठीक है। पहली बात तो ये दोनों एंगल्स मेरे equal हैं। दूसरी बात, जो थर्टी डिग्री बनाऊंगा मैं, जो लाइन बनाऊंगा, इस लाइन की लेंथ पी क्यू की लेंथ के सेम होगी। तो सपोज अगर ये फाइव है और ये थर्टी है, तो मैं यहाँ पे इसको थर्टी डिग्री बनाता हूँ और इसको यहाँ पे फाइव ही बनाता हूँ, ठीक है, फाइव। तो यहाँ पे ये पॉइंट आ गया कुछ डब्ल्यू, इस पॉइंट और एक्स को मैंने ज्वाइन कर दिया, ठीक है। तो करा ये मैं है, लिखने का तरीका होगा कि हमने एक्स वाई बनाया जो कि इंटरसेक्ट करता है वाई जेड को, ऑब्वियसली इंटरसेक्ट करता है, यहाँ पे इसके लाइन के थ्रू जा रहा है, जहाँ पे ये दोनों एंगल्स, अब क्या है, डब्ल्यू वाई जेड और पी क्यू आर ये दोनों equal हैं, और डब्ल्यू वाई और पी क्यू equal हैं, ठीक है। ऐसा मैं कर सकता हूँ, पॉसिबल है, कुछ भी गड़बड़ नहीं कर रहा हूँ मैं यहाँ पे। पहले मैंने थर्टी बनाया, फिर मैंने यहाँ पे फाइव का लेंथ बनाया और इस एक्स पॉइंट को डब्ल्यू पॉइंट को ज्वाइन कर दिया, बस ये तो करा है, कुछ खास कुछ डिफरेंस नहीं है, कुछ अलग से नहीं करा है इसमें, बिल्कुल लॉजिकल स्टेप में चल रहा हूँ अभी तक, ठीक है।
ऑल राइट, तो इसको बना देते हैं, ये एक्स वाई, ये एक्स डब्ल्यू और यहाँ पे पी क्यू और डब्ल्यू वाई मेरे इक्वल है, ठीक है। इस तरीके से कंस्ट्रक्ट करा मैंने, देखा था फाइव फाइव। इसके बाद मैं डब्ल्यू और जेड को ज्वाइन कर लेता हूँ, ठीक है। ऑल राइट, अब देखो मुझे क्या करना है proof, मुझे करना है पी और एक्स को इक्वल, ठीक है। वो proof करने के लिए पहले मैं पी और डब्ल्यू को इक्वल करूँगा। कैसे? पी क्यू आर और डब्ल्यू वाई जेड को congruent proof करूँगा, ठीक है। जब ये इक्वल proof हो जाएगा उसके बाद मैं डब्ल्यू और एक्स को इक्वल proof करूँगा, ठीक है। तो पहले मैं इसको वन और टू, एंगल वन को एंगल टू के इक्वल करूँगा, फिर एंगल टू को एंगल थ्री के इक्वल, तो इसका मतलब वन और थ्री इक्वल हो जाएंगे। तो जब पी और एक्स इक्वल हो जाएगा उसके बाद तो मेरा एस ए एस congruency से मेरा congruent हो जाएगा, ठीक है। तो बस स्टेप्स यही हैं, तो देख लेते हैं। पहली बात तो एंगल पी और एंगल डब्ल्यू को इक्वल कर रहा हूँ मैं। वो करने के लिए मैं दो ट्रायंगल लेता हूँ, पी क्यू आर और डब्ल्यू वाई जेड, ठीक है। ध्यान से देखना, पी क्यू आर लिखा है और डब्ल्यू वाई जेड लिखा है, क्योंकि क्यू और वाई मेरे इक्वल हैं, है ना। ऐसे ही पी और डब्ल्यू मेरे इक्वल होंगे। तो अब यहाँ पे ये दोनों Triangles में क्या क्या होगा, देखो एक तो पी क्यू और डब्ल्यू वाई ये मेरे क्या हैं, इक्वल बाय कंस्ट्रक्शन। तो एक साइड आ गई, एक एंगल आ गया क्यू और वाई, ओके। और भी कुछ है, और भी कुछ है, W Y Z P Q R, अच्छा हाँ क्यू आर और वाई जेड भी तो इक्वल है बाय कंस्ट्रक्शन, तो क्यू आर और वाई जेड मेरे इक्वल है बाय कंस्ट्रक्शन। तो साइड एंगल साइड से मेरे दोनों congruent आ गए। लिख लेते हैं P Q equal to W Y by construction, ये दोनों एंगल इक्वल हैं बाय कंस्ट्रक्शन, और ये दोनों साइड्स क्यू आर और डब्ल्यू जेड मेरा गिवन था। तो साइड एंगल साइड से मेरे दोनों Triangles congruent आ गए, ठीक है। congruent आ गए तो मैं कह सकता हूँ कि सी पी सी टी से ये एंगल पी और एंगल डब्ल्यू इक्वल है, ठीक है। ऑल राइट, चलो एक कहानी तो निपट गई, एंगल पी और एंगल डब्ल्यू मेरे इक्वल आ गए, ओके। अब मैं कुछ और काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ करूँगा। मुझे अब डब्ल्यू और एक्स को इक्वल करना है। यहाँ पे आएगा मज़ा। डब्ल्यू एक्स को इक्वल करने के लिए मैं क्या करता हूँ, मैं ट्रायंगल लेता हूँ, ये वाला एक्स वाई डब्ल्यू, ये ब्लू वाला, ठीक है। हमें, हमने अज्यूम करा था कि पी क्यू और डब्ल्यू वाई इक्वल है, लेकिन गिवन है पी क्यू और एक्स वाई इक्वल है, तो मैं कह सकता हूँ W Y equal to X Y, है ना, ये दोनों साइड इक्वल है। तो इस ट्रायंगल में अगर मैं अप्लाई करूँ आइसोसेलेस एंगल theorem, तो मेरा ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल होगा, ठीक है। Sides angles opposite to equal sides are equal, तो इसे लिखता हूँ एंगल वन, इसे लिखता हूँ एंगल टू, तो angle one equal to angle two होगा, है ना। तो since P Q equal to W Y और ये, तो ये इक्वल टू है, angle opposite to equal sides are equal, तो यहाँ पे एंगल वन और एंगल टू मेरे इक्वल आ गए, ठीक है।
ऑल राइट, आधे तो इक्वल आ गए। अब अब क्या करें, अब देखो आप ये वाला ट्रायंगल एक्स जेड डब्ल्यू, ठीक है। अब इस ट्रायंगल में मैंने प्रूव कर दिया पी क्यू आर और डब्ल्यू वाई जेड मेरा congruent है, तो मैं कह सकता हूँ पी आर और डब्ल्यू जेड मेरे इक्वल होंगे बाय सी पी सी टी, ठीक है। पी आर और डब्ल्यू जेड मेरा इक्वल है और पी आर और एक्स जेड मुझे इक्वल गिवन है, तो यानी यहाँ पे भी ये दोनों sides इक्वल हैं। तो इस ट्रायंगल में again angles opposite equal sides करूंगा अगर, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, एंगल थ्री और एंगल फोर मेरे इक्वल आएगा, है ना। तो मैं बस लिख सकता हूँ इसको, similarly we can prove angle three equal to angle four, ठीक है। जब आप प्रूव कर रहे हो तब आप डायरेक्टली लिख देना, लेकिन आपको समझना जरूरी है कि क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा है आपके लिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एंगल वन को एंगल टू के इक्वल, एंगल थ्री को एंगल फोर के इक्वल कर दिया, ठीक है। अगर सपोज मैं ये दोनों इक्वेशंस को ऐड कर दूं, एंगल वन इन दोनों इक्वेशंस को ऐड कर दूं, तो angle one plus angle three हो जाएगा लेफ्ट साइड पे, और राइट साइड पे होगा angle two plus angle four. One plus three होगा एक्स, टू प्लस फोर होगा डब्ल्यू, तो एक्स और डब्ल्यू इक्वल आ गए। यानी यहाँ पे मैंने पी और डब्ल्यू को इक्वल करा, एक्स डब्ल्यू को इक्वल करा, तो इसका मतलब पी और एक्स मेरे इक्वल आ गए। तो मैं यहाँ पे पी और एक्स को इक्वल, यानी इसको ग्रीन और इसको भी ग्रीन कर देता हूँ, ठीक है। अब तो मेरा काम बन गया, मेरी ये साइड इक्वल है इसके, ये एंगल इक्वल है गिवन है, और ये पी आर, अच्छा ये एंगल हमने प्रूव करा, और ये पी आर और एक्स जेड हमें गिवन था इक्वल, तो साइड एंगल साइड से मेरे congruent हो गए, है ना। P Q equal to X Y, angle P equal to angle X, P R equal to X Z. तो यहाँ पे triangle P Q R is congruent to triangle X Y Z, S S congruence rule. तो यही proof करना था हमें, ठीक है। काफ़ी सही एक्सप्लेनेशन है, बहुत अच्छा proof है, इससे बेटर proof मुझे नहीं मिला कहीं पे, ठीक है। अगर मिला होता तो मैं यूज़ कर लेता, पर काफ़ी लॉजिकल, काफ़ी अच्छा proof है। तो एक और बार चाहता हूँ मैं वीडियो देखो और मुझे बताओ कि कैसे लगी। अगर आपको कोई और मेथड पता है SSS congruency proof करने का, theorem, ठीक है, proof कह रहा हूँ, ज्योमेट्री नहीं बता देना कि सर ओवरलैप कर दो हो जाएगा, नहीं नहीं नहीं, कोई theorem का proof पता है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताओ। और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर देना, लाइक शेयर सब्सक्राइब करोगे तो चैनल को सपोर्ट मिलेगा। Teachoo पे सारी थ्योरम्स का proof और क्वेश्चंस का सोल्यूशन है, इंक्लूडिंग Examples, वीडियो भी है। और नेक्स्ट वीडियो में हम कौन सी करेंगे, अच्छा हम काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ करेंगे, हम देखेंगे SSA congruency क्यों नहीं होती, ठीक है। और ये हमारी Triangles Class 9 की प्लेलिस्ट है, इसे चेक कर लेना। चलो सी या।